नमस्कार दोस्तों आपका बहुत श्वागत है आपके अपने चैनल सक्सेस प्लेस में इस बड़े में हम बात करेंगे डिलाइंस और फिचर रिटेल के जो डील है उसके बारे में एमेजोन को डली हाई कोट ने एक रिलीफ दिया है इस डील को ले करके तो इस डील के कारण जो रुकावत लगे हैं फिचर डील पे डिले हाई कोट के दवाए अ आज फीचर रिटेल में लोगर स्रक्ट देखने मिला तो यहाँ आप देशने आप देशने देली High Court तो इसको रिलेफ दिया है तो यह डीचर रुपने के कारण जो फीचर रिटेल का सेर प्राइस है आज लोगर सरक्ट देखने मिला तो यह देखते हैं फेचर डिटेल का सेर है इसमें लोवर सरकीट लगा 4 रुपिया यह मैनस में है 4.96% का लोवर सरकीट मतलब 5% का लोवर सरकीट इसमें लग चुका है अगर 1 था में प्राइस की बात करें यहां के देखते हैं 74 रुपिज का असपास था इसका लोवर प्राइस वन विक में अगर 1 यर की बात करें तो वन ये में इसका लोवर सरकीट लग श्रम ज़र वक्राइस में επह्परियल के गिरावाट में गया था अगर maximum मेरे मेरे चार्ट की बात है कि कभी ये stock 600 रुपीज का हुआ खरता था अभी आपको देखते हैं मात्र 100 रुपीज के भी अंदर ये stock मिल रहा है क्योंकि इसके उपर जो मुख्य बज़े है वो date है कपणी को पर काफी जादा date है और अपने इस business को बेच कर वो date company का चुकाना चाहती है लेकिन बारपार Amazon जो है इसमें अर्चन अरा रहा है इस deal को लेकर क्योंकि Amazon इंट्रेस्टेड है अगर फिचर रिटेल के फंडाव इंट्रेस की बात करें तो यह हम देए अगर मार्केट केप है 4186 करोर और करेंट प्राइस तो आपने देख लिए 77 रूपीज के असपास है और 52 वी खाय का देख लिए एक साल में भी यह 383 रूपीज के हाई प्राइस पे था अब ही मातर यह 77 रूपीज पे बिल रहा है अगर कंपनी को पर डेट की बात करें 11,809 करोर का डेट है कंपनी को पर जबकि रिजर्व कांपनी पास काफी कम है 2,906 करोर तो ऐसे डेट वाली कंपनी आपको कभी भी इन्वेस्ट करने से अगर डिलाइस लेता भी है तो काफी कम बैलू देगा आपने जो रिटेल सेर होल्डर है तो इसलिए आप इसमें कुछ खास ज्यादा आपको नहीं मिलेगा लेकिन जो रिटेल इन्वेस्टर है ये काफी ज्यादा इंटरेस्टेट है इस स्टॉप में और यहाँ पर परमोटर्स होल्डिंग देखे जे 28% है उसमें भी 64.8% सेर प्लिज है जो 28% है परमोटर्स के पास उसमें से भी 64% प्लिज है सेर और फेस वैल्यू की बात करे तो इसका 2 है रिटर्न और इक्विर्टी दो दसनलब 36% है जबकि रिटर्न और कैप्टल इंप् तो हर चीज अपनी का काफी बुरा हाल है अर्णी पर शेर भी निगेटिव, प्रोफट ग्रोफ़ भी निगेटिव, प्रोफट भी निगेटिव, कपनी कुपर डेट भी काफी जादा तो हर चीज़ देखें काफी मतलब फनामेंटर्स जो बिग रहा हुआ है तो ऐसे स्टॉक में आप किसलिए सिर्फ इंबेस्ट कर रहे है कि रिलाइस इसको ओभर्टेक कर रही है और यह कपनी का जो नेट परोफिट है वह देख लेघ जेब में मैनस 1568 क्रोड का नीगेटीव ट्रेलिंग pandemic मन्त का प्रोफिट है तो अप्रेलिंग 12 मंत मतलब पीछे 12 मंत का प्रोफिट नेगेटीव में है जबकि मार्च 2020 फाइनेंसल एर में मातर 12 क्रोर का प्रोफिट 2019 में देखे प्रोफिट कितना गजब का था 727 क्रोर का तो प्रोफिट भी निगेटिब में जा चुका है कपनी का उपर काफी डेट भी है अपने साड़े स्टोर को बेचने के बाद कपनी पूरा डेट अपना पे करने में सक्षम नहीं है तो दोस्तों ऐसी कपनीयों में आपको इंवेस्ट करने से थोड़ा सा दोर रहनी चाहिए और वहीं बात करें कपनी का जो अभी डिलिवरी परसेंटेज है अभी कपनी का अगर डिलिवरी परसेंटेज की है नहीं तो काफी कम इसमें ट्रेडिंग होता है और यहां पर आप जो आज का करवार देख सकते हैं कंपनी का जो आज का करवार है तो यह काफी के बारे में डेटेल था कभी आपको ऐसे सेर में इन्वेस्ट नहीं करना है सिर्फ आप इसमें इन्वेस्ट करें तो समझें इन्वेस्ट जितना मतलब डिले होगा सेर का प्राइस उतना ही नीचे आएगा कभी यह सेर प्राइस 100 रूपीज का हुआ करता था मतलब डिल का सुरुवात हुआ था तो 150 का हुआ करता था तो 100 का भी होता था अब 77 का हो चुका है फिर यह 50 का हो जाएगा जब तक में डिलाइस उसको अबर टेक करेगी तो यह 10 रूपीज भी आ सकता है 10 रूपीज के नीचे भी आ सकता है तो आपको ऐसे स्टॉक में अभी मतलब इंट्री नहीं करना चाहिए अगर डिल पूरी तरह से पक्की हो जाता है डिलाइस की कंपनी यह हो जाती है तो ऐसे सेर को अब बाइट केजिए तो यह हमारे तरब से एक हैलफुल वीडियो था आपके लिए कि आपको ऐसे स्टॉक से अभी दूर रहना है जब डिल पक्का हो जाता है उसके बाद अगर आपको मिले तो ठीक है अगर नहीं मिल पाया उसके बाद तो हम छोड़ देगे ज उसके पड़्रे पर नहीं कूदना है चलते वे ट्रेन में तो तो अगर पकर सकते है तो अभी ट्रेन स्टार्ट भी नहीं हुए है जब ट्रेन स्टेशन पर आ जाती है तब ज हरते है अभी डिलाइज उसको लिया भी नहीं है जब तक holds count मार्केट में अपना ट्रेनिंग और डिमेट एकाउंट ओपे नहीं किया है तो आप जिरोधा के साथ ओपेंड करते हैं, एंजल ब्रोकिंग के साथ करते हैं, अगर आपको ट्रेडिंग करना है तो एंजल ब्रोकिंग सबसे बहतरी प्लेटपाम है, काफी अच्छा मार्जिन देता है, आप हमारे लिंक से और इंटरडे में सिर्फ 20 रुपेज पर ट्रेड आपको चार्ज लगेगा,